गुरु आपके उपकार का कैसे चुकाऊं मैं मोल, लाख कीमती धन भला गुरु है मेरा अनमोल। प्रत्येक वर्ष के आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। इस दिन गुरु के पूजन का आयोजन किया जाता है। जब प्राचीन समय में शिष्य अपने गुरु के आश्रम में गुरुकुल में रहकर के विद्यार्जन करते थे, विद्या ग्रहण करते थे, तो आषाढ़ पूर्णिमा के दिन वे गुरु के पूजन का भव्य आयोजन किया करते थे। इस दिन गुरु की पूजा किया करते थे। और इस दिन सिर्फ गुरु की ही पूजा नहीं, अपने घर में आपसे बड़े बुजुर्ग जो भी हों, बड़े भाई, माता पिता, दादा दादी, उनका भी पूजन करना चाहिए, क्योंकि वे भी आपके गुरु हैं। बचपन में माँ एक सबसे बड़ी गुरु होती है, इसलिए माँ बाप, बड़े भाई बहन, दादा दादी, जितने भी आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, सबका पूजन अर्चन इस दिन किया जाना चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम गुरु पूर्णिमा के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें बताने जा रहे हैं, जैसे कि गुरु का महत्व, गुरु पूर्णिमा की मान्यता, गुरु पूर्णिमा के दिन पूजन विधि, गुरु पूर्णिमा के दिन रखने वाली सावधानियां और अगले पाँच साल तक गुरु पूर्णिमा की तिथि एवं तारीख के बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में उपलब्ध है। तो आइए एक एक करके प्रारंभ करते हैं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्थात गुरु ही ब्रह्मा है, गुरु ही विष्णु है और गुरु ही साक्षात महेश है, साक्षात भोलेनाथ हैं। गुरु ही परमहंस हैं, वो साक्षात पर ब्रह्म हैं। ऐसे गुरु को साक्षात नमन करते हैं। हिंदू धर्म के अनुसार पे गुरु को ईश्वर से भी श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि गुरु ही इंसान को भवसागर से पार करने में मदद करते हैं। गुरु के दिए हुए ज्ञान एवं उनके दिखाए हुए मार्ग पर चल करके ही इंसान प्रगति के पथ पर अग्रसर होता है। गुरु के बिना कुछ भी नहीं है। और शास्त्र में यह भी कहा गया है कि यदि ईश्वर श्राप दे दे तो उससे गुरु बचा सकता है, लेकिन यदि गुरु श्राप दे दे तो ईश्वर भी उससे नहीं बचा सकता है, क्योंकि गुरु तो ईश्वर को भी श्राप देते हैं और ईश्वर भी उस श्राप को भोग चुके हैं। शास्त्रोक्त देखा जाए तो गुरु शब्द दो अक्षरों से मिलकर के बना हुआ है, गु और रू। गु का तात्पर्य होता है अंधकार और रू का तात्पर्य होता है उसे मिटाने वाला। इस तरह से देखें तो गुरु का तात्पर्य यह होता है कि वह अंधकार को मिटा सकता है, गुरु अंधकार को मिटाने वाला होता है, अर्थात अंधकार को मिटा करके उजाले की ओर ले जाने वाला गुरु होता है। और यूं कहें तो गुरु वह होता है जो कि अज्ञान रूपी अंधकार का निराकरण करके हमें धर्म के मार्ग पर धर्म रूपी उजाले की ओर ले जाता है। और गुरु को भगवान से भी बढ़कर के माना गया है। तब तो कबीरदास जी लिखते हैं, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। इसका तात्पर्य है कि गुरु और गोविंद, गोविंद अर्थात भगवान दोनों खड़े हों तो हमें सबसे पहले किसे प्रणाम करना चाहिए। और ऐसे में निष्कर्ष यह आता है कि ऐसी स्थिति में सबसे पहले गुरु को ही प्रणाम करना चाहिए। गुरु ही वह शख्स है, गुरु ही वह माध्यम है जो कि प्रसन्न होने पर हमें ईश्वर तक पहुंचा सकते हैं। इसलिए यह माना जाता है कि ईश्वर से भी बढ़कर गुरु का स्थान होता है। इस प्रकार से गुरु की महिमा का बखान करते हुए संत कबीरदास जी फिर लिखते हैं कि सतगुरु सम कोई नहीं, सात दीप नौखंड, तीन लोक न पाइए और इक्कीस ब्रह्मांड, अर्थात सात द्वीप नौ खंड इक्कीस ब्रह्मांडों में सदगुरु के समान हितकारी आपके लिए कोई भी नहीं है। संत शिरोमणि तुलसीदास जी भी अपने महान रचना रामचरितमानस में लिखते हैं कि गुरु बिन भवनिधि तरई न कोई, जो बिरंची शंकर समस होई। अर्थात भले ही कोई ब्रह्मा शंकर क्यों न हो, लेकिन वह भी गुरु के बिना भवसागर को पार नहीं कर सकता है। उनके लिए भी गुरु की आवश्यकता होती है। संत तुलसीदास शिक्षक के रूप में मनुष्य को नारायण के रूप में देखते हैं। वे अपनी रचना रामचरितमानस में लिखते हैं, बंदौ गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोहतम पुंज जासु बचन रवि कर निकर। जी हाँ, इसका अर्थ होता है कि गुरु मनुष्य के रूप में नारायण ही है। मैं उसके चरणों की वंदना करता हूँ। जैसे सूर्य के निकलने पर अंधेरा नष्ट हो जाता है, वैसे ही उनके वचनों से अर्थात गुरु के वचनों से मोह रूपी अंधकार का नाश हो जाता है। गुरु हमारा सदैव हितैषी होते हैं। वे सदैव हमें हित के मार्ग पर, हमें सच्चे मार्ग पर चलाने का प्रयास करते हैं। वह हमेशा हमारे कल्याण के बारे में सोचते रहते हैं और वे अच्छे मार्ग पर चलने की प्रेरणा देते हैं। गुरु चाहे कितना भी कठोर हो, लेकिन हमारे लिए सदैव हित की बात सोचते हैं। गुरु हमारे अवगुणों को समाप्त करने का हर संभव प्रयास करते हैं। इस संदर्भ में संत कबीरदास जी पुनः एक बात लिखते हैं, गुरु कुमार शिष्य कुंभ है, गढ़ गढ़ खाड़े खोट, अंतर हाथ सहार दे, बाहर मारे चोट। जी हाँ, गुरु भी उस कुम्हार की तरह होता है जो कि कच्चे घड़े को, कच्चे मिट्टी को एक घड़े का रूप देता जाता है और जिस समय वह घड़े को निखारता रहता है, घड़े को बनाता रहता है, वह कुम्हार अंदर से हाथ का सहारा देता है और ऊपर से ठोंकता जाता है, जिससे कि वह पूरी तरह से आकर्षक छवि वाला बन जाए। इसी तरीके से गुरु भी शिष्य को हल्के हल्के तरीके से ठोंकते ठोंकते उसके व्यक्तित्व को निखारने का काम करते हैं और एक दिन उसे सफल इंसान बना करके ही छोड़ते हैं। इसलिए गुरु की महिमा अपरंपार है। आषाढ़ शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा या व्यास पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। और इसे व्यास पूर्णिमा क्यों कहा जाता है? क्योंकि हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार पर महाभारत की रचयिता कृष्ण द्वैपायन व्यास जी का जन्म इसी दिन हुआ था। यह उनका जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। वे संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे।
वे महाभारत के रचयिता हैं। महाभारत जैसे महाकाव्य की रचना उन्हीं के द्वारा की गई थी। उन्हीं की देन है जो कि आज हम महाभारत जैसे महाकाव्य को पढ़ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं या सुन पा रहे हैं। चारों वेदों की रचना भी इन्हीं के द्वारा की गई थी, इसलिए इन्हें वेद व्यास कहा जाता है। अठारह पुराणों की रचना भी महर्षि वेद व्यास जी ही किए थे, इसलिए इनके जन्म दिवस को गुरु पूर्णिमा या व्यास पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। महर्षि वेद व्यास जी को आदि गुरु कहा जाता है और उनके सम्मान में गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा के रूप में जाना जाता है। इसे पूरे भारतवर्ष में धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन गुरुओं को याद किया जाता है और गुरु पूर्णिमा का त्यौहार मनाया जाता है। गुरु पूर्णिमा के दिन सुबह जल्दी उठ करके स्नान आदि नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के एक स्वच्छ आसन बिछा करके उस पर गुरु की प्रतिमा रखें और यदि गुरु आपके सम्मुख हो तो गुरु को ही वहां पर बैठा लें। उसके बाद उनको पुष्प माला अर्पित करें और पंचोपचार से उनका पूजन करें। इसके बाद उनको जो भी दक्षिणा हो सके, जो भी दान हो सके, जो भी भेंट हो सके उनको अर्पण करें। इसके बाद आप अपने घर में बड़े भाई, माता पिता, दादा दादी को उनका चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लें। इसके पश्चात महर्षि वेद व्यास जी द्वारा रचित ग्रंथों का पठन, मनन एवं उनके उपदेशों का पालन करने का संकल्प लें। भविष्य पुराण के अनुसार गुरु पूर्णिमा के दिन किसी तीर्थ स्थल में जाकर के पवित्र नदियों में स्नान करने का अखंड पुण्य बताया गया है, अखंड फल की प्राप्ति बताई गई है। लेकिन यदि आप किसी तीर्थ स्थल पर नहीं जा पा रहे हैं तो अपने घर के ही जल में गंगा जल मिश्रित करके उसे स्नान कीजिए, उसका भी उतना ही फल प्राप्त होगा। गुरु पूर्णिमा के दिन ब्राह्मणों के एवं गरीबों को दान करना चाहिए, इससे अखंड फल की प्राप्ति होती है। गुरु पूर्णिमा के दिन पितरों के नाम से तर्पण एवं श्राद्ध करना भी शुभ फलदायक होता है। गुरु पूर्णिमा का पर्व पूरे श्रद्धा एवं विश्वास के साथ मनाना चाहिए, इसमें कोई अंधविश्वास नहीं जोड़ना चाहिए। गुरु पूर्णिमा के दिन अपने गुरु का अनादर नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही साथ आप अपने घर में जो भी आपसे बड़े हों, बड़े भाई बहन, माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, उनका कभी अनादर मत कीजिए। और इसके अलावा गुरु पूर्णिमा के ही दिन नहीं, कभी भी इन लोगों का अनादर नहीं करना चाहिए। गुरु पूर्णिमा के दिन जब आप ब्राह्मण या गरीबों को दान देते रहेंगे, उस समय अपने मन में निस्वार्थ भावना रखेंगे, उसके पीछे कोई स्वार्थ नहीं रखेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आप शुभ फल प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने कर्मों को अच्छा कीजिए। यदि आप अच्छे कर्म करते हैं तो आपके सामने अच्छे फल भी प्राप्त होंगे, अच्छे परिणाम भी आएंगे। अब अंत में हम अगले पाँच वर्षों तक गुरु पूर्णिमा की तिथि, तारीख एवं शुभ मुहूर्त के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले वर्ष 2019 में। वर्ष 2019 में गुरु पूर्णिमा 16 जुलाई को है और 16 जुलाई को गुरु पूर्णिमा रात के एक बजकर के अड़तालीस मिनट पे प्रारंभ होगा। अर्थात यह माने तो आप 15 तारीख वाली जो रात होगी उस दिन 12 बजे के बाद 16 तारीख प्रारंभ हो जाएगा और उस दौरान एक बजकर के अड़तालीस मिनट पर गुरु पूर्णिमा प्रारंभ हो जाएगा और यह 17 तारीख की रात के तीन बजकर के सात मिनट तक रहेगा, अर्थात जो 16 तारीख वाली रात होगी और 12 बजे के बाद 17 तारीख प्रारंभ हो जाएगा और उस दौरान जो रात का तीन बजकर के सात मिनट होगा वह गुरु पूर्णिमा अर्थात आषाढ़ का पूर्णिमा समाप्ति का समय होगा। तो उदया तिथि को देखें तो 16 तारीख को आप आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा मना सकते हैं। वर्ष 2020 में 5 जुलाई को गुरु पूर्णिमा अर्थात आषाढ़ पूर्णिमा है और यह तिथि 4 जुलाई को दोपहर के ग्यारह बजकर के तैंतीस मिनट पर प्रारंभ हो जाएगा और 5 जुलाई को प्रातः दस बजकर के तेरह मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप पूजन अर्चन कर सकते हैं और उदया तिथि को देखें तो पूर्णिमा 5 तारीख अर्थात 5 जुलाई 2020 को रहेगा। वर्ष 2021 में गुरु पूर्णिमा अथवा आषाढ़ पूर्णिमा 24 जुलाई को है और यह तिथि प्रारंभ हो जाएगी 23 तारीख को प्रातः दस बजकर के बयालीस मिनट पर और इसकी समाप्ति है 24 तारीख को सुबह आठ बजकर के पाँच मिनट पर और उदयकालीन तिथि देखें तो 24 जुलाई को गुरु पूर्णिमा मनाया जाएगा। वर्ष 2022 में गुरु पूर्णिमा 13 जुलाई को मनाया जाएगा और यह तिथि प्रारंभ होगी 13 जुलाई को भोर में 4 बजे से और इसकी समाप्ति है 14 तारीख को शून्य बजकर के छः मिनट पर, अर्थात 13 तारीख वाली रात को बारह बजकर के छः मिनट पर इस तिथि की समाप्ति हो जाएगी। और उदयकालीन तिथि को देखें तो 13 जुलाई को गुरु पूर्णिमा पूरे दिन रहेगा और इस दिन पूरे दिन आप पूजन अर्चन कर सकते हैं। वर्ष 2023 में गुरु पूर्णिमा 3 जुलाई को मनाया जाएगा और पूर्णिमा की तिथि 2 जुलाई को शाम को आठ बजकर के बीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगी और 3 जुलाई को शाम को पाँच बजकर के सात मिनट तक रहेगा। तब तक आप गुरु पूर्णिमा का यह पर्व मना सकते हैं। तो इस तरह से आपके सामने गुरु पूर्णिमा के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत की गई और यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और यदि आपको पसंद आई हो तो यह जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक आप पहुंचाइए, जिससे कि अधिक से अधिक लोग इसका लाभ ले सकें। और अंत में वही पुरानी गुजारिश, यदि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने मित्रों तक इसको पहुंचाइए। तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो पर।